दोस्तों, काफ़ी बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड के द्वारा। आपको बता दें, रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड के द्वारा जो भर्ती निकाली गई है, आप जानते हैं एनटीपीसी का, जिसमें दो अलग अलग प्रकार के कैंडिडेट को मौका दिया गया है। जो बारहवीं पास है वो भी लोग अप्लाई कर सकते हैं, जो ग्रेजुएशन पास है वो भी लोग अप्लाई कर सकते हैं। जैसा कि आप जानते होंगे, पूर्व में इसका जो तिथि निर्धारण किया गया था ग्रेजुएशन पास कैंडिडेट के लिए, इसका जो लास्ट डेट था वो तेरह तारीख तक रखा गया था। वही अंडर ग्रेजुएशन की बात की जाए तो 20 अक्टूबर तक इसका जो लास्ट डेट था वो रखा गया था। लेकिन समस्या क्या हो रही है कि बहुत सारे स्टूडेंट जब ऑनलाइन अप्लाई करने जा रहे हैं तो कई प्रकार की अभी जो है ऑनलाइन एरर मिल रहा है। किसी का जो है यहाँ पर आधार वेरीफाई नहीं हो रहा है, किसी का फोटो नहीं अपलोड हो रहा है, तो कई प्रकार की समस्या देखने को मिल रहा है। स्टूडेंट लगातार इन चीज़ों को लेकर परेशान हो रहे थे। तो फाइनली आपकी जो परेशानी है वो दूर कर दी गई है। आप सभी के लिए जो लास्ट डेट है उसको एक्सटेंड कर दिए गए हैं। आप देखेंगे R R B Bhopal dot G O V dot in के website पर है और यहाँ पर देखेंगे लेटेस्ट अपडेट में ही इन्होंने आठ दस दो हज़ार चौबीस के डेट में दो नोटिफिकेशन जारी किया है, एक अंडर ग्रेजुएशन एनटीपीसी को लेकर, एक ग्रेजुएशन वाले कैंडिडेट को एनटीपीसी को लेकर दिया है। अब दोनों नोटिफिकेशन में क्या कुछ बताए गए हैं साथ ही वो आइए समझते हैं। ये नोटिफिकेशन अंडर ग्रेजुएशन यानी बारहवीं पास जो कैंडिडेट है, जो ntpc Ka Form भरना चाह रहे हैं, उन कैंडिडेट के लिए यहाँ पर जारी किए गए हैं। देखिए यहाँ पर इन्होंने क्लियर बताया है कि जितने भी कैंडिडेट है, हर प्रकार के कैंडिडेट के लिए अब जो डेट है उसको एक्सटेंड कर दिए गए हैं। अब आप सभी का जो लास्ट डेट रख दिया गया है वो 27 अक्टूबर 2024 तक फॉर्म को आप फिल कर सकते हैं। मतलब कि आपको वन वीक का और मौका दे दिया गया है। ये ट्वेल्थ पास के लिए ऐसे 20 तारीख तक आपकी जो लास्ट डेट थी वो रखी गई थी। बाकी आप सभी का जो है यहाँ पर कोई पेमेंट करना है, अगर रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं, पेमेंट अगर 27 तक नहीं हो पाता तो 28 29 तक भी पेमेंट करने का ऑप्शन मिला है। अगर आपको फॉर्म भरने में कोई गलतियां होती है तो करेक्शन विंडो ओपन रहेगी, आप 30 तारीख से लेकर 6 नवंबर तक करेक्शन कर सकते हैं। इसके अलावा बताया गया कि जो विकलांग कैंडिडेट है, ओनली विकलांग कैंडिडेट को बताया गया है कि आप चाहे तो अपना जोन को परिवर्तन कर सकते हैं। ये 27 अक्टूबर 2024 तक ये जो है आपको परिवर्तन करने का मौका मिलेगा। और इसका जो लास्ट डेट है ऑल कैंडिडेट के लिए वो 27 अक्टूबर 2024 तक रख दिए गए हैं, ये ध्यान रखिएगा। तो ये आ, हमने बात किया जो ट्वेल्थ पास कैंडिडेट है अंडर ग्रेजुएशन वाला पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहता है तो आपके लिए ये लास्ट डेट है। वही बात की जाए जो ग्रेजुएट कैंडिडेट है उनके लिए यहाँ पर भी आ, सभी कैंडिडेट के लिए जो लास्ट डेट निर्धारण किया गया है वो 20 अक्टूबर 2024 तक निर्धारण की गई है। अगर आप 20 तारीख तक रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं तो 21-22 तक भी पेमेंट आप कर सकते हैं। अगर आपको कोई गलतियां होती है फॉर्म को भरने में तो आप जो है 23 तारीख से 30 तारीख तक उससे जो है करेक्शन कर सकते हैं, सुधार कर सकते हैं। बाकी ओनली क्या जो दिव्यांग कैंडिडेट है इन सबको अपना जोन बदलने का मौका दिया गया है। आप 20 अक्टूबर 2024 तक जोन को बदल सकते हैं। बाकी ऑल कैंडिडेट के लिए रजिस्ट्रेशन और फॉर्म को यहाँ सबमिशन करने का जो लास्ट डेट निर्धारण किया गया 20 अक्टूबर, जो कि ग्रेजुएशन पास कैंडिडेट के लिए रखा गया है। तो ये अच्छा मौका है उन तमाम कैंडिडेट के लिए जिन्होंने अभी तक फॉर्म को अप्लाई नहीं किया है, उनको परेशानी हो रही, थोड़ा सा वेट कर लीजिए, अच्छे तरीके से फॉर्म को भरिए ताकि कोई आपको भविष्य में परेशानी नहीं हो। जल्दबाजी के चक्कर में गलत तरीके से फॉर्म को मत अप्लाई कीजिए, क्योंकि आपने देखा लास्ट डेट एक्सटेंड हुआ है, सर्वर पे थोड़ा सा लोड है, जिन कारण से कई प्रकार की आपको प्रॉब्लम देखने को मिलता होगा। तो अभी थोड़ा सा वेट कर लीजिए। वैसे मैंने एक वीडियो कल बनाया था, जैसे बहुत सारे कैंडिडेट अभी गलतियां क्या करते हैं को अगर ट्वेल्थ पास के लिए भी अप्लाई करना चाहते हैं और ग्रेजुएशन वाले के लिए भी, तो अलग अलग वो रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, दोनों के लिए एक बार ही अप्लाई कर सकते हैं आप। अगर ट्वेल्थ पास भी है, ग्रेजुएशन पास भी है, तो कैसे अप्लाई करना है ये वीडियो देखिएगा साथियों, मैंने कल बनाया है और बहुत ही अच्छा आप लोगों ने एनपीआर दिया है। हर हर जानकारी मैंने उसमें बताया है, जैसे फोटो सिग्नेचर में परेशानी हो रही है, आधार वेरिफिकेशन में, तो उन तमाम समस्या का समाधान आपको उस वीडियो में मिलेगा, एक बार आप जरूर देखिएगा। इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। कोई डाउट है साथियों आप कमेंट बॉक्स में हमें अवश्य लिखिएगा। धन्यवाद, जय हिंद।